हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल है आपके। आप देख रहे हैं रेट्स ऑफ TDS और उसे ही कंटिन्यू करेंगे हम। और आज जो सबसे पहला सेक्शन देखने जा रहे हैं वो है 194C, Payment to contractor और sub contractor. अगर आप Contractor को या फिर sub contractor को पेमेंट करते हैं तो आपको TDS काटना पड़ता है। किस रेट से? 1% के रेट से, right. And in some cases you will find कि आपको 2% के रेट से TDS काटना है। पता है सभी जगह आप TDS का रेट देख, क्या देख रहे थे? 10%, 30%, अभी तक आप ये सब देख रहे थे। यहां पे TDS का रेट सिर्फ और सिर्फ 1% है और शायद ये 1% काटने में ही नानी याद आ जाती है। बाकी जगह 10-10% का TDS भी ना बड़े आराम से कट जाता है, सामने वाला कोई भी दिक्कत नहीं करता, लेकिन यहां 1% में भी दिक्कत आ जाती है। ये पेमेंट किसको हो रहा है? Payment to contractor और sub contractor. पहले एक बात करते हैं Payment to contractor. पता है आज जितना भी काम हमें कराना होता है, मैं लेबर को रख के काम नहीं कराता, मैं Contractor को देता हूं और सभी बिजनेसमैन यही करते हैं। जैसे मुझे अगर अपनी बिल्डिंग पेंट करानी होगी तो मैं लेबर डेली वाली मजदूरी पे लेबर हायर नहीं करूंगा कि भाई आज काम कर लिया 400 रुपए के हिसाब से उसको दिहाड़ी मजदूरी देनी है, 500 रुपए के हिसाब से दिहाड़ी मजदूरी देनी है, ये नहीं करूंगा। मैं Contractor को पकड़ूंगा, कहूंगा पूरी बिल्डिंग तुमको पेंट करनी है, बताओ कितना पैसा लोगे। बताएगा पूरी बिल्डिंग के पेंट करने का हम 60,000 रुपया लेंगे, तो हम 60,000 रुपए में डील डन कर लेंगे। अब उसके लेबर आते हैं, काम करते हैं, नहीं करते हैं, हमें टेंशन नहीं है। क्यों? क्योंकि पूरा पेंट होगा तो 60,000 रुपया देना है, नहीं तो नहीं देना है। उसके लेबर आके बैठ के खैनी पीटे, ठीक है, आई होप सुरती आप समझते हैं, ठीक है, वो पीटे या आपस में मारपीट कर लें या बैठे रहें, मुझे इस बात से फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि मुझे पेमेंट तभी करनी है when my work gets completed. मुझे बिजली का काम कराना है, राइट, तो मैं डेली मजदूर को हायर नहीं करूंगा। मैं क्या करूंगा, Contractor को बोलूंगा कि देखिए ये 3 हॉल है, इसकी पूरी वायरिंग करनी है, कितना पैसा होगा। That's called contract. तो बेसिकली आज की तारीख में हर कोई कॉन्ट्रैक्ट पे ही काम करा रहा है। बिजनेस के बड़े सारे, अ, खर्चे जो हैं वो कॉन्ट्रैक्ट की पेमेंट है। सरकार हमसे क्या कह रही है कि if you are making a payment to a contractor और to a sub contractor then you need to deduct a TDS. आइए देखते हैं, Payment to contractor और sub contractor, this section is very important, 194C। कितनी पेमेंट होनी चाहिए? 30,000 पर सिंगल कॉन्ट्रैक्ट, अगर एक कॉन्ट्रैक्ट 30,000 रुपए से ऊपर का है या फिर 1 लाख रुपए इन एग्रीगेट है, या, या फिर साल भर में 1 लाख रुपए से ऊपर का कॉन्ट्रैक्ट है, सिंगल कॉन्ट्रैक्ट 30,000 रुपए से ऊपर का है या फिर पूरे साल का कॉन्ट्रैक्ट 1 लाख रुपए से ऊपर का है, तो आपको TDS काटना है at the rate of 1%। 2% if the payment is made to person other than individual HUF, मतलब इंडिविजुअल HUF Contractor है तो 1% काटना, other than individual HUF contractor है, Contractor यानी फर्म है, कंपनी है, तो आपको 2% TDS काटना पड़ेगा। इतनी बात क्लियर है?
आइए इस बात को समझाते हैं। मैंने पेंट के काम के लिए Contractor को बोला कि आप मेरा पेंट कर दीजिए, ठीक है। प्रीवियस ईयर तेईस चौबीस की बात हो रही है, पाँच छः तेईस को उनको बोला गया था कि आपको पेंट करना है और इसके लिए उन्होंने बोला कि बीस हज़ार रुपये हम लेंगे, twenty thousand rupees. Do I need to deduct TDS? मुझे TDS नहीं काटना है, तीस हज़ार रुपये से ऊपर का सिंगल कॉन्ट्रैक्ट होगा तभी TDS काटना है। बताइए, मैंने पेंट करा लिया लेकिन पेंट का जो कलर था ना वो मुझे मजा नहीं आया। अब ध्यान दीजिएगा, मजा नहीं आया तो ये मेरी गलती है, सामने वाले ने तो पेंट किया ना, कलर मुझे पसंद नहीं था, तो कलर किसने पसंद किया था भाई? करवाने से पहले किसका टेस्ट था वो कलर? मेरा ही था। तो भाई मुझे अब चेंज कराना है, तो मैंने उसी Contractor को बोला भाई फिर से पेंट कराना है, कहा करा लीजिए साहब, ठीक है। मैंने पूछा कितना पैसा लोगे, उसने बोला तीस हज़ार रुपये लगेंगे। एक्चुअली थोड़ा सा एरिया ज़्यादा करवा भी रहा हूँ इस बार। उसने कहा तीस हज़ार रुपये लगेंगे। पिछली बार तीन हॉल का पेंट कराए थे, इस बार चारों हॉल की पेमेंट करवा रहे हैं। ये दस सात तेईस को ये पेंट हो रहा है, तीस हज़ार रुपये में कॉन्ट्रैक्ट हुआ है। क्या मुझे TDS काटना है? आंसर इज नो। तीस हज़ार रुपये से ऊपर का सिंगल कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए, ठीक है। फिर उसके बाद मुझे पेंट फिर पसंद नहीं आया, पंद्रह दस तेईस को मैंने फिर से पेंट कराया उसी से, ठीक है। और इस बार उसने चार्ज किया था मुझसे, आ, मैंने थोड़ा डिस्काउंट कराया, कहा कि भाई डिस्काउंट करो इस बार, तो उसने पच्चीस हज़ार रुपये में कॉन्ट्रैक्ट कर दिया। मुझे पेंट फिर पसंद नहीं आया और मैं दो तीन चौबीस को फिर से पेंट करा रहा हूँ उसी से, और इस बार उसने तीस हज़ार रुपये लिया, कहा कोई डिस्काउंट नहीं करेंगे। यहाँ TDS, no TDS, no TDS, no TDS. क्या तीस हज़ार रुपये की यहाँ पेमेंट कर रहे हैं, TDS काटना है? अगर इंडिविजुअल कॉन्ट्रैक्ट देखेंगे तो तीस हज़ार रुपये से ऊपर का नहीं है, TDS नहीं कटेगा। लेकिन एग्रीगेट साल भर का पता है कितना हो गया है, जरा देखिए, पचपन है, एक लाख पाँच हज़ार रुपये हो गया है, एक लाख पाँच हज़ार रुपये हो गया है। तो एक लाख पाँच हज़ार रुपये का आपको एक परसेंट TDS काटना पड़ेगा। अगर मान लेते हैं वो इंडिविजुअल एचयूएफ है, अगर other than individual HUF contractor होगा जिसको आपने पेंट का कॉन्ट्रैक्ट दिया है तो दो परसेंट TDS काटेंगे, अदरवाइज एक परसेंट काटेंगे। तो एक परसेंट TDS कितना होगा इसका, एक हज़ार पचास, एक हज़ार पचास रुपये होगा। आप ये एक हज़ार पचास रुपये कहाँ से काटेंगे, यहाँ तीस हज़ार से काटेंगे। ध्यान दीजिएगा, तीस हजार का TDS नहीं काटेंगे। अब आप, अब आप TDS काटेंगे तो कितने का काटेंगे, पूरे का काटेंगे। एग्रीगेट एक लाख रुपए से एक्सीड कर गया तो एक लाख का एक परसेंट यानी एक हजार पचास रुपए TDS काटना होगा। किसमें से काटेंगे, तीस हजार से काटेंगे और बैलेंस पेमेंट कर देंगे। यानी पेमेंट जो लास्ट पेमेंट की जाएगी दो तीन चौबीस वाली, वो पेमेंट कितनी होगी, तीस हजार minus one zero five zero is equal to.
अट्ठाईस हजार नौ सौ पचास रुपए की पेमेंट। समझ में आ रही है बात सबको? ये पेमेंट की जाएगी। अच्छा, मैंने तो आपको बता दिया कि ये TDS काटना है, सरकार ऐसा कहती है, लेकिन जरा सोच के देखिए, पता है ये जो पेंट वाला है, मैंने इसको बोला कि भाई एक हजार पचास रुपये तेरा TDS कटेगा, सरकार कहती है ऐसा, ती, पू-, ए, कितना मिलेगा इस बार? तीस हजार रुपया नहीं मिलेगा, इस बार मिलेगा अट्ठाईस हजार नौ सौ पचास। कह रहा दिमाग खराब है, पहले मैंने काम किया, आज तक तुमने पैसा नहीं काटा, इस बार पैसा क्यों कटेगा एक हजार पचास रुपये? मुझे नहीं मालूम ये TDS वीडीएस। बताइए ऐसा होता है कि नहीं? हाँ, अरे वो थोड़ी ना Income Tax पढ़ा हुआ है, Income Tax पढ़े लिखे हम लोग हैं, हमें मालूम है कि एक हजार पचास रुपये काटना, उसे थोड़ी ना मालूम है कि एक हजार पचास रुपये कटने चाहिए। वो कहता है नहीं मैं नहीं कटवाता एक हजार पचास रुपया, वो तो जिद कर लेता है, राइट, और कहेगा कि आपने पहले बताया भी नहीं था ऐसा कुछ करेंगे आप, पैसा काटेंगे। नहीं नहीं, मेरा तीस हजार रुपये में बात हुआ है, मुझे तो तीस हजार रुपये चाहिए, जल्दी बताइए आपको देना पड़ेगा कि नहीं? देना पड़ता है। अब मैं आपको आ रहा हूं प्रैक्टिकल डिफिकल्टी पे, क्योंकि मैं यही बता रहा था कि बाकी सब सेक्शन में तो दस दस परसेंट TDS है, तीस तीस परसेंट है, कट जाता है आराम से, कोई टेंशन नहीं होती। यहां एक परसेंट काटना है वो भी नहीं कट पाता है, राइट। तो TDS मैं नहीं काट पाऊंगा, यानी मैंने आपको बताया कि मुझे पूरी पेमेंट मजबूरी में देनी पड़ेगी। अब Income Tax का कानून क्या कहता है, जरा ध्यान से सुनिए। कहता है कि अगर आपने एक पेमेंट की जिसपे TDS काटना था, आपने नहीं काटा, TDS की नॉन कंप्लायंस की है, रेजिडेंट को पेमेंट हुई है, तो आपको याद है कितना डिसअलाउ हो जाता था? याद है कुछ? नॉन रेजिडेंट की पेमेंट में तो हंड्रेड परसेंट डिसअलाउ हो जाता था, रेजिडेंट की पेमेंट में भी डिसअलाउ हो जाता था। कितना? Thirty percent of the expenditure will be disallowed, तीस परसेंट खर्चा डिसअलाउ हो जाता था, यानी एक लाख पांच हजार का तीस परसेंट खर्चा मेरा डिसअलाउ हो जाएगा। कितना हुआ? इकतीस हजार पांच सौ रुपए का खर्चा डिसअलाउ हो गया, यानी इकतीस हजार पांच सौ रुपए से मेरी इनकम बढ़ गई। अब मैं थर्टी परसेंट स्लैब में फॉल करता हूं तो पता है मेरा टैक्स कितना बढ़ गया, इंटू थर्टी परसेंट मेरा टैक्स बढ़ गया नौ हजार चार सौ पचास रुपया, मेरा टैक्स बढ़ गया नौ हजार पचास रुपया, नौ हजार चार सौ पचास रुपया। अब एक बात बताइए, उसके एक हजार पचास रुपए न कटवाने की वजह से मेरा नौ हजार पचास, नौ हजार चार सौ पचास रुपया का टैक्स बढ़ रहा है। अब क्या करें? तो मैं सोचता हूं एक काम करता हूं, आपके भी मन में ये बात आएगी कि सर एक काम करते हैं, वो भले नहीं कटवा रहा है, हम लोग एक हजार पचास रुपया सरकार को जमा कर देते हैं, कर देते हैं। चलिए कर दिया, एक हजार पचास रुपया आप कहते हैं तो कर देते हैं, हम कर दे जमा, क्योंकि मेरा तो नौ हजार पचास, नौ हजार चार सौ पचास रुपये का टैक्स बढ़ जाएगा, खर्चा डिसअलाउ हुआ तीस परसेंट, तीस परसेंट खर्चा डिसअलाउ होने से मेरे उतनी से इनकम बढ़ी और उस पर मेरा टैक्स बढ़ गया नौ हजार चार सौ पचास रुपये का। तो it's better कि भाई एक हजार पचास रुपये मैं अपनी जेब से दे देता हूं, चलिए TDS जमा कर देता हूं।
मैंने जमा कर दिया। जब मैं TDS जमा करता हूं तो मुझे TDS की रिटर्न जमा करनी पड़ती है क्वार्टरली बेसिस पे, मैंने आपको बताया, और उसमें मुझे सारी इंफॉर्मेशन देनी होती है जिसका मैंने TDS काटा है, उसका नाम देना है, पैन नंबर देना है, किस बात की पेमेंट की है, कितना TDS कटा है, सब कुछ लिखना है उसमें। मैंने उस पेंट वाले से पूछा, भाई तेरा नाम क्या है? बोला छोटू। मैंने कहा यार ठीक से बताओ पूरा नाम क्या है? कहा छोटू पेंट वाला, यही मेरा नाम है, बनारस में किसी से भी पूछ लेना, छोटू पेंट वाला बता देगा, पहुंचा देगा मेरे घर पे। मैंने कहा अपना पता बताओ, पैन नंबर बताओ। कहा मेरा रिश्ता लाए हो क्या? दिमाग खराब है, मैं क्यों बताऊं अपना पता बताऊं, पैन नंबर बताऊं, ये सब नहीं बताता, छोटू पेंट वाला बस इतना बहुत है। देखिए मैं आपको ना चिल्ला चिल्ला के एकदम कानून बताता हूं, उसको कुछ नहीं समझा पा रहा हूं। बोल रहा है छोटू पेंट वाला बस, अपना नाम तक नहीं बता रहा है। और सरकार हमसे क्या कह रही है? कह रही है कि जिसका टैक्स काटे हुए एक हजार पचास रुपया उसका नाम बताओ, पैन नंबर बताओ। मेरे पास है ही नहीं है, बता भी नहीं रहा है। कह रहे पैन नंबर बताओ अपना, कह रहा काम कराना है कि नहीं, आगे से कभी बुलाना मत हमको। मुझसे ज्यादा तो ताव, ताव उस पेंट वाले के पास है। हाँ, एक्चुअल बात आपको बता रहा हूं कि आप भी शायद मेरे साथ रिलेट कर पा रहे होंगे, तो इसीलिए मैं स्टोरी के फॉर्म में आपको चीजों को बताता हूं ताकि आप भी रिलेट कर पाएं और प्रैक्टिकल डिफिकल्टी को समझ पाएं उसी तरीके से, राइट। मेरे पास कुछ भी नहीं है उसका। मैंने कहा अब क्या करें, अब क्या करेंगे हम, सोचो जरा। मैंने सोचा कि भाई सरकार को तो एक हजार पचास रुपया दे देते हैं। मैंने उसका नाम लिखा छोटू पेंट वाला, पैन नंबर तो पता नहीं है, मैंने कुछ भी फर्जी भर दिया, A B C D F I K L one two three four कुछ भर दिया आपने, राइट, और एक हजार पचास रुपये जमा कर दिया। अब सरकार क्या कहती है कि अगर आपने किसी का TDS जमा किया उसका पैन नंबर गलत पाया गया तो आपके ऊपर पेनाल्टी लगा देंगे। लो, हम सरकार कह रही है कि पैन नंबर गलत हुआ तो पेनाल्टी लगा दे। अरे भगवान हम करें क्या, ये बताओ हमको, हम करें क्या? नंबर वन, सबसे पहले तो हम उससे कह रहे हैं कि तुम, तुम अपना TDS कटा लो, वो कटा नहीं रहा है। मैं अपनी जेब से जमा करने को तैयार हूं, मैं एक हजार पचास रुपए जमा कर रहा हूं, तुम कह रहे हो डिटेल दो। डिटेल वो पेंट वाला दे नहीं रहा है, मैंने डिटेल भी फर्जी भरा। अरे फर्जी, मैं फर्जी आदमी थोड़ी ना हूं, आप समझिए मेरी मजबूरी समझिए, मैं क्यों पैन नंबर गलत डाल रहा हूं। अरे मुझे पता ही नहीं है उसका, मैं बार बार मांग तो रहा हूं, वो दे कहां रहा है। यही होता है, मैंने पैन नंबर गलत डाला, मोदी जी कह रहे हैं कि अब पेनाल्टी भरो, पैन नंबर गलत क्यों डाल दिए। अरे भगवान, मैं खुद अपनी जेब से एक हजार पचास रुपया दे रहा हूं, उसने कटवाया तक नहीं है, मैं उसका टैक्स मैं खुद जमा कर रहा हूं, फिर भी तुम हम ही को नहीं बख्श रहे हो। तो ये है व्यापारियों की दिक्कत, राइट। तो पेनाल्टी लगेगी। अब यहां पे क्या कहा जा रहा है कि यानी अब मैं पैन नंबर गलत नहीं डाल सकता, अब मैं पैन नंबर गलत नहीं डाल सकता। तो अगला कानून क्या कहता है? कहता है अगर पैन नंबर नहीं भरोगे, यानी पैन नंबर गलत नहीं डाल सकते, यानी पैन नंबर वाला खाली रहेगा। अगर पैन नंबर वाला खाली रहेगा तो सरकार कह रही है TDS जमा होगा बीस परसेंट। अरे भगवान माफ करो भाई, ये क्या है? अब एक लाख पांच हजार रुपए का बीस परसेंट सरकार कह रही है दो हमको, इंटू ट्वेंटी परसेंट, इक्कीस हजार रुपया दो।
तो this is law. I hope आपको पूरा लॉ समझ में आ गया, राइट। एक साथ मैंने कई सारी चीजें बताई जो आपको बाद में पढ़नी होगी, तो आप रिलेट नहीं कर पाते, आ, पेनाल्टीज को, तो मैंने इसीलिए पूरी चीज एक साथ बताई, ठीक है। आपको TDS काटना है, काट के जमा करना है। अगर आप के पास पैन नंबर नहीं है, आपने गलत पैन डाला तो आपके ऊपर लगेगी पेनाल्टी, राइट। तो इसका मतलब यह है कि पेनाल्टी से बचना है, ठीक है। हम बचने की कोशिश करते हैं, पैन नंबर खाली करते हैं। पैन नंबर खाली करेंगे तो गवर्नमेंट क्या कहती है, 20% आपके ऊपर क्या लग जाएगा, 20% TDS आपको जमा करना पड़ेगा, राइट। आपके मन में ये बात आ रही होगी कि सर फिर क्या करें। एक्चुअली सच पूछे तो सरकार खुद ही मजबूर करती है ब्लैक मनी एक्युमुलेट करने के लिए। बहुत सारे केसेस में ऐसा देखा गया है, यहाँ भी प्रैक्टिकल डिफिकल्टी यही होता है। अब इंसान जिसे बिजनेस करना है, देखिए हम क्या करते हैं, अब कोई भी क्या करेगा, अगर वो TDS नहीं कटवा रहा होगा तो उसको कैश में ही पेमेंट कर देगा, वो खर्चा बुक ही नहीं करता। अब मेरा बिजनेस का जेन्युइन खर्चा है फिर भी मैं बुक नहीं कर रहा हूं उसको, और या फिर अगर मैंने बुक किया है तो अपना 30% डिसअलाउ करा रहा हूं, डिसअलाउ हो रहा है, यही होगा। डिस्पाइट की जेन्युइन बिजनेस एक्सपेंडिचर है, सामने वाला TDS कटवा नहीं रहा है, कटवा, कटवाने को तैयार नहीं है, हालांकि मैं जमा करने को भी तैयार हूं लेकिन जमा ही नहीं कर पा रहा हूं, अब 20% थोड़ी ना करूंगा, इससे अच्छा है डिसअलाउ करा लेता हूं और टैक्स पे कर देता हूं बढ़ा के। टैक्स तो मेरा 9,485 आ रहा था ना, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, payment to transport contractor who is eligible to compute income under section 44A। 44A वाला वो ट्रांसपोर्टर होता है जिसके पास मैक्सिमम कितनी ट्रक है, 10 truck at any time during the previous year, ठीक है। गवर्नमेंट की भाषा में इसको हम कहते हैं छोटे ट्रांसपोर्टर्स। मैं नहीं कह रहा दस ट्रांस, 10 ट्रक जिसके पास है मेरे हिसाब से तो बड़ा आदमी है, ठीक है, लेकिन गवर्नमेंट के हिसाब से गवर्नमेंट कह रही है जो लोग छोटी ट्रांसपोर्ट एजेंसी चला रहे हैं 10 ट्रक तक है, अगर आप उनको पेमेंट करते हो, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट का, ठीक है, तो आपको TDS काटने की आवश्यकता नहीं है। तो क्या हम उन्हें भी कॉन्ट्रैक्ट देते हैं ट्रांसपोर्ट वालों को? हाँ, हम उन्हें कॉन्ट्रैक्ट देते हैं कि मेरा माल उठा के वाराणसी से दिल्ली पहुंचा दो, मेरा माल वाराणसी से चेन्नई पहुंचा दो, ठीक है, it's an contract which is given to them, ठीक है। बट अगर छोटी ट्रांसपोर्ट एजेंसी को दे रहे हो तो TDS नहीं काटना है, बड़ी ट्रांसपोर्ट एजेंसी को दे रहे हो तो अगेन वही जो अभी ऊपर बात पड़ी, 30,000 से ऊपर का कॉन्ट्रैक्ट है तो TDS काटिए, और नहीं तो साल भर में एग्रीगेट 1 लाख रुपए से ऊपर का कॉन्ट्रैक्ट है तो TDS काटिए, ठीक है। आइए दूसरी बात करते हैं। देखिए प्रीवियस ईयर 23-24, अब नेक्स्ट एग्जांपल कर रहे हैं, और ये सभी एग्जांपल प्रैक्टिकल प्रॉब्लम है, ये प्रॉपर तरीके से आप कॉन्सेप्ट नहीं समझ रहे हैं, आप प्रैक्टिकल एग्जांपल भी कर रहे हैं, राइट। तो consider this as practical problem being solved in class, और ये एग्जांपल्स को रिवाइज कीजिएगा, यही क्वेश्चन है आपके एग्जाम का भी, ऐसे समझ लीजिए।
पाँच आठ तेईस को आपने पेंट का कॉन्ट्रैक्ट दिया फॉर रुपीज फोर्टी थाउजेंड, ठीक है, किसको दिया? टू मिस्टर ए, चालीस हजार रुपया। क्या TDS आप काटेंगे? हाँ, TDS काटा है आपने, TDS यहाँ पे बनेगा चार सौ रुपया और आप इसे देंगे thirty nine thousand six hundred rupees की पेमेंट। बारह दस तेईस को आपने फिर से पेंट कॉन्ट्रैक्ट दिया मिस्टर ए को, कितने रुपए का? बीस हजार रुपए का। TDS काटना है कि नहीं? TDS काटना है कि नहीं? तीस हजार रुपए से ऊपर की इंडिविजुअल पेमेंट होनी चाहिए या एग्रीगेट पेमेंट एक लाख रुपए से ऊपर की होनी चाहिए। अब ध्यान से सुनिएगा मेरी बात, एक बार जिसका TDS आपने काट लिया उसका TDS काटते रहना है। एक बार जिसका TDS आपने काट लिया अब उसका TDS तो आपको काटना ही काटना है। अब यहां पे अगेन आप TDS काटेंगे दो सौ रुपए का। ड्यूरिंग द ईयर अगर आपने TDS काट लिया इंडिविजुअल ट्रांजैक्शन की वजह से एक बार, तो अब एग्रीगेट होने का इंतजार मत कीजिए कि एक लाख क्रॉस होगा तब TDS कटेगा, अब हर बार TDS कटेगा। तो ये एग्जांपल भी बहुत इंपॉर्टेंट था। यहाँ पे तीस हजार रुपए से ऊपर भी नहीं है और एग्रीगेट एक लाख रुपए से ऊपर भी नहीं है तो भी TDS कटेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ TDS कट चुका है। लास्ट एग्जांपल जो हमने लिया था उसमें क्या किया, अभी इंडिविजुअल नहीं था, एग्रीगेट भी नहीं हुआ, इंडिविजुअल यहाँ पे भी इंडिविजुअल भी नहीं हुआ, एग्रीगेट भी पचासी हजार था, बीस और तीस पचास। यहाँ पे इंडिविजुअल तीस हजार से ज्यादा नहीं है और एग्रीगेट भी कितना हुआ है, बीस तीस पचास और पच्चीस पचहत्तर हजार। अभी भी आ, एक लाख रुपए से क्रॉस नहीं किया है, तो इसलिए यहां तक TDS नहीं कटा था। लेकिन जैसे ही यहां तीस हजार रुपए की पेमेंट हुई, इंडिविजुअल में तो लिमिट एक्सीड नहीं हुई लेकिन एग्रीगेट में हो गई, इसलिए TDS कट गया। अच्छा, अगर इंडिविजुअल लिमिट भी एक्सीड हो जाती, मान लीजिए ये पैंतीस हजार होता तो टोटल कितना हो जाता, एक लाख दस हजार। TDS कितने का कटता है, एक लाख दस हजार का कटता, क्योंकि एग्रीगेट एक लाख से ऊपर हो चुका है ना, तो एग्रीगेट का TDS कटेगा, फिर इंडिविजुअल का TDS नहीं कटेगा, एग्रीगेट का TDS कटेगा। यहां पे अगर कभी एक लाख से ज्यादा हो जाएगा इस वाले एग्जांपल में, तो क्या एग्रीगेट का TDS कटेगा? नहीं, क्योंकि इंडिविजुअल ट्रांजैक्शन का कटते जा रहा है ना, तब यहां एग्रीगेट का मत काट लेना। जैसे चालीस और बीस साठ हुआ, अगला ट्रांजैक्शन मान लीजिए पचास हजार का हो जाए, तो क्या चालीस बीस साठ और पचास हजार एक लाख दस हजार का TDS कटेगा? आंसर इज नो। अगला TDS भी कितने का कटेगा? पचास हजार का ही कटेगा। बारह दो चौबीस, अगेन पेंट का कॉन्ट्रैक्ट होता है मिस्टर ए को पचास हजार रुपए का, TDS कितना एप्लीकेबल होगा? पांच सौ रुपया। राइट, ठीक है यहां तक। नेक्स्ट देखिए 194D insurance commission.
इंश्योरेंस कंपनी Insurance Commission देती है अपने इंश्योरेंस एजेंट को, ठीक है। तो मार्केट में बड़ी सारी इंश्योरेंस कंपनी, Life Insurance Corporation of India तो है ही है, उसके अलावा टाटा ए आई ए, बजाज अलियांज, बहुत सारी कंपनी है, ठीक है। अगर वो Insurance Commission पंद्रह हजार रुपए से ज्यादा देते हैं पर एनम, पर एनम पंद्रह हजार रुपए से ज्यादा देंगे तो वो TDS काट लेंगे पांच परसेंट के रेट से। और अगर इंश्योरेंस एजेंट कंपनी है, ठीक है, रेसिपेंट की बात हो रही है हर जगह, ठीक है, ten percent the payment is made to a company, if the recipient is a company जिसको कमीशन मिल रहा है, इंश्योरेंस एजेंट जो है वो अगर एक कंपनी है तो TDS का रेट पांच परसेंट नहीं दस परसेंट हो जाएगा। अदरवाइज Insurance Commission पे TDS का रेट कितना है, पांच परसेंट का। बताइए कि इंश्योरेंस कंपनी ने आपको दस हजार रुपए की Insurance Commission दी, TDS काटेगी नहीं। दो हजार रुपए की दी, काटेगी नहीं। फिर छह हजार रुपए की और दी, तो दस दोबारा छह अट्ठारह हजार हो गया, पंद्रह हजार एक्सीड हो गया, तो अट्ठारह हजार रुपया का पांच परसेंट TDS हो जाएगा नौ सौ रुपया। जो आखिरी वाली पेमेंट थी उसमें से नौ सौ रुपया काट के आपको पेमेंट की जाएगी। क्लियर है सबको? तो एकदम बिल्कुल उसी तरीके से जैसा आपने यहां पढ़ा कि जैसे ही एग्रीगेट एक्सीड कर गया तुरंत पूरे का TDS कट जाता है। तो जहां पे भी ये पर एनम आप देख रहे हैं तो टी आप कंपनी पेमेंट करते जाती है करते जाती है, जैसे ही ये लिमिट एक्सीड होती है तब तो TDS काट लिया जाता है, राइट। अच्छा, अब एक बात और समझने वाली है कि मान लीजिए मैंने पेंट का कॉन्ट्रैक्ट दिया और यहां पे बीस हजार रुपए की पेमेंट की, TDS काटने की आवश्यकता तो नहीं है, लेकिन अगर मैंने इस पे काट लिया तो काट सकता हूं, मैं काटना चाहता हूं इस पे ही, क्योंकि मुझे मालूम है कि साल भर में एक लाख रुपए से ऊपर हो जाएगा, तो let me deduct it from the time, अभी से ही डिडक्ट कर लेते हैं। क्या ऐसा किया जा सकता है? Answer is yes. अगर मुझे लगता है ना कि किसी की TDS कटनी है, बाद में तो कटेगी ही कटेगी पूरे पे, तो हम पहले से भी काट सकते हैं, इसमें कोई टेंशन नहीं है। याद रहेगा आपको ये बात कि अगर आप चाहें तो TDS काट सकते हैं इंडिविजुअल ट्रांजैक्शन पे, अगर आपको लगता है कि इन एग्रीगेट एक्सीड कर जाएगा ये लिमिट। अच्छा, आपने काट लिया सर, एक्सीड नहीं किया एग्रीगेट लिमिट, तो सरकार तुमको पकड़ेगी थोड़ी ना, मारेगी थोड़ी ना, कहेगी अच्छा ही है, सरकार को तो टैक्स मिला है ना, नहीं भी मिलना था मिल गया तो सरकार को कोई दिक्कत नहीं है, मिलना था नहीं मिलेगा तो दिक्कत है। अगर सरकार को मिलना ही नहीं था फिर भी आप काट के दे दिए सरकार को, तो सरकार खुश है, कोई टेंशन नहीं है। आप यहां से TDS काट लीजिए, सरकार को दे दीजिए, और इसके बाद ड्यूरिंग the year कोई ट्रांजेक्शन नहीं हुआ तो कोई आपत्ति नहीं है, कोई भी दिक्कत नहीं है, सरकार मस्त है कि मुझे दो सौ रुपया TDS मिला है। आइए नेक्स्ट देखते हैं 194 DA, sum paid under life insurance policy which are not exempted under section 1010। अगर आपको Life Insurance Policy का पैसा मिलता है, मतलब इंश्योरेंस कंपनी से आपको पैसा मिलता है towards your life insurance policy, जो पॉलिसी एग्जेम्प्ट नहीं थी 1010 में, ठीक है, अगर एग्जेम्प्टेड है पॉलिसी टेन टेन डी में एक इंश्योरेंस पॉलिसी से जो आपको पैसा आता है वो एग्जेम्प्ट होता है, अदर देन फ्यू कौन कौन सी एग्जेम्प्ट नहीं होती है, कीमैन इंश्योरेंस पॉलिसी से जो पैसा आता है, या फिर एक चार दो हज़ार बारह के बाद की कोई पॉलिसी है जिसका premium paid more than ten percent of sum assured है तो वो एग्जेम्प्ट नहीं होती है। या फिर नया आपने पढ़ा है एक चार दो हज़ार तेईस के बाद कोई ट्रेडिशनल पॉलिसी आप लेते हो other than ULIP and term insurance policy, right, आप कोई ट्रेडिशनल पॉलिसी लेते हो जिसकी प्रीमियम पाँच लाख रुपए से ज़्यादा है तो मेच्योरिटी एग्जेम्प्ट नहीं होती है। तो जहाँ जहाँ मेच्योरिटी एग्जेम्प्ट नहीं है वहाँ पे अगर इंश्योरेंस कंपनी आपको एक लाख रुपए या उससे ज़्यादा की पेमेंट करेगी तो पाँच परसेंट का TDS काटेगी। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात जो यहाँ पे थी वो थी ग्रेटर इज इक्वल टू एक लाख। सभी जगह पे जहाँ पे भी मैंने थ्रेशोल्ड आपको बताया है उस थ्रेशोल्ड को एक्सीड करने पे TDS कटता है। जैसे आप कहीं भी चले जाइए, इसके ऊपर वाला देख लीजिए, पंद्रह हजार रुपए तो पंद्रह हजार रुपए के ऊपर TDS कटेगा। यहाँ तीस हजार रुपए लिखा है तो तीस हजार के ऊपर TDS कटेगा, तीस हजार एक रुपए पे कटेगा, तीस हजार पे नहीं। सिर्फ यहाँ पे ही ऐसा है कि एक लाख रुपए ग्रेटर इज इक्वल टू एक लाख रुपए, यानी एक लाख रुपए पे भी TDS कटेगा। तो ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। इंश्योरेंस कंपनी से जब पैसा मिलेगा तो TDS एप्लीकेबिलिटी कब आती है, एक लाख रुपए एंड ग्रेटर, ठीक है। बाकी सभी जगह जो भी अमाउंट है उससे ग्रेटर पे ही TDS कटता है। आइए एग्जांपल से समझते हैं इसको। Section 194 DA, इसका एग्जांपल नंबर वन। सम एश्योर्ड है एटी थाउजेंड, प्रीमियम पेड है, प्रीमियम है इसकी annual premium nine thousand, number of premium है इसका, कितनी प्रीमियम जमा करनी है आपको, आठ। पॉलिसी टेकन ऑन एक पाँच तेरह, मैच्योरिटी पे आपको पैसा मिलता है, मैच्योरिटी मिलती है आपको eighty nine thousand rupees. Maturity पे बोनस वगैरह सब मिलता है ना, तो थोड़ा सा ज़्यादा पैसा हो जाता है, तो आपको वही नवासी हज़ार रुपये मिला है, ठीक है। आपने टोटल कितना पैसा जमा किया था, आ, नौ हज़ार रुपये आठ प्रीमियम जमा किया था, यानी आपने बहत्तर हज़ार रुपये जमा किया था, अस्सी हज़ार रुपये की पॉलिसी थी। अब सबसे पहले तो ये देखना है क्या ये एग्जेम्प्ट है कि नहीं अंडर सेक्शन टेन टेन डी। अगर सेक्शन टेन टेन डी में एग्जेम्प्ट है तब तो TDS कटता ही नहीं है। तो पहले तो आप ये बताइए कि क्या ये एग्जेम्प्ट है कि नहीं है। तो ये एग्जेम्प्ट नहीं है, policy is not exempt under section ten ten D, क्योंकि जो इसका प्रीमियम है वो more than ten percent of sum assured है। एक चार दो हज़ार बारह के बाद की पॉलिसी है और premium paid greater ten percent of sum assured है। Premium is greater ten percent of sum assured, therefore Life insurance policy LIP is not exempt under section ten ten D. Ten ten D में ये एग्जेम्प्ट तो नहीं है, तो यानी फिर मैच्योरिटी टैक्सेबल है। अगर मैच्योरिटी टैक्सेबल है तो TDS कटेगा, मैच्योरिटी तो टैक्सेबल है, maturity is taxable but TDS is not applicable. क्यों? क्योंकि amount aggregate payment from LIC is less than 1 lakh. ठीक है, aggregate, since aggregate payment from life insurance policy less than 1 lakh, therefore TDS not applicable. सबको समझ में आया? सबसे पहले तो आपको ये देखना है कि पॉलिसी एग्जेम्प्ट है कि टैक्सेबल है। अगर पॉलिसी एग्जेम्प्ट है तब तो TDS वैसे ही नहीं कटता है। पॉलिसी अगर एग्जेम्प्ट नहीं है, जैसे यहां पॉलिसी एग्जेम्प्ट नहीं थी टेन टेन डी में, ठीक है, तो फिर हमें ये चेक करना पड़ेगा कि TDS कटेगा कि नहीं। TDS कब कटता है? TDS तब कटता है जब पेमेंट 1 लाख रुपए या उससे ज्यादा की हो। यहां पेमेंट 1 लाख रुपए या उससे ज्यादा की नहीं थी ना, कम की थी, इसलिए TDS नहीं कटा। आइए example 2, suppose maturity is rupee one lakh four thousand, एक लाख चार हजार रुपए की मैच्योरिटी थी, तो TDS कटेगा। तो आंसर इसका क्या होगा? पॉलिसी एग्जेम्प्ट तो है नहीं, policy not exempt under section ten ten D, ठीक है, तो TDS कितना होगा? TDS होगा एक लाख चार हजार माइनस एक लाख चार हजार माइनस बहत्तर हजार रुपया, ठीक है। अच्छा, TDS मैच्योरिटी के अमाउंट पे नहीं कटता है, जितना इनकम होती है उतने पे TDS कटता है, ठीक है। तो आपने बहत्तर हजार रुपए तो पे ही कर रखा है, एक लाख चार हजार रुपए मिला है आपको, तो जो डिफरेंशियल है बस इस पे TDS कटेगा, इतने का 5%, तो ये हुआ बत्तीस हजार रुपया, इसका 5%, सोलह सौ रुपये TDS कटेगा, ठीक है। यानी पेमेंट, मैच्योरिटी पेमेंट कितनी होगी आपको? मैच्योरिटी की पेमेंट होगी आपको एक लाख चार हजार माइनस सोलह सौ रुपया, एक लाख दो हजार चार सौ। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। एक लाइन लिखिए, एक लाइन लिखिए, ये अगर हो गया है तो। TDS किस अमाउंट पे कटता है ये भी आपको लिखवा दे। TDS मैच्योरिटी के अमाउंट पे नहीं कटता है, मैच्योरिटी देखनी है लाख रुपए या उससे ज्यादा है कि नहीं, चेक करना है मैच्योरिटी का अमाउंट कितना है, जो पैसा आपको मिल रहा है वो कितना है, लाख रुपए या उससे ज्यादा, तो TDS कटेगा। लेकिन TDS कटेगा कितना, इनकम पे TDS कटेगा भाई, जितना आप एक्स्ट्रा बनाए हो उतने पे टैक्स कटेगा।
लिखिए tax TDS under section 194 DA is deducted on the amount of income, on the amount of income comprised therein, that is after deducting, after deducting the amount of insurance premium paid from the total sum received. Clear है आपको? आइए एग्जाम्पल 3 करिए। Sum assured 60 lakh, premium paid 6 lakh, number of premium 10। This is a traditional policy issued on 1/10/2020, maturity is 75 lakh. देखिए प्रीमियम 5 लाख रुपए से ज़्यादा है, प्रीमियम 5 लाख रुपया से ज़्यादा है, ठीक है। आपने पढ़ा था ना कि अगर प्रीमियम 5 लाख रुपया से ज़्यादा है of a traditional policy, it should not be ULIP, it should not be term insurance, right. तो, आ, तो क्या होता है, मैच्योरिटी टैक्सेबल हो जाती है। क्या यहाँ मैच्योरिटी टैक्सेबल हो जाएगी? नहीं होगी। 5 लाख से ज़्यादा है तो भी नहीं होगी। क्यों? क्योंकि वो किसके रिस्पेक्ट में है? पॉलिसी इशूड ऑन और आफ्टर 1/4/2023, पॉलिसी 1/4/2023 के पहले की है, ठीक है। तो since policy issued prior to 1/4/23, therefore policy is exempt under section 10(10D, TDS not applicable.
आगे बढ़ा जाए, एग्जाम्पल 4 कर लीजिए, जितने एग्जाम्पल कर सकते हैं आप भी, ठीक है, खूब करेंगे आपके साथ। सम एश्योर्ड 50 लाख, आपको भी देख के समझ में आ जा रहा होगा कि कहाँ मैं बताना चाहता हूँ कि ये प्रोविज़न इंपॉर्टेंट है। जहाँ इम्पो-, इंपॉर्टेंट प्रोविज़न है वहाँ पे मैं आपको खूब प्रैक्टिकल प्रॉब्लम भी करा रहा हूँ। यहाँ भी मेंशन कर लीजिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जहाँ से आते हैं ना, देखिए प्रैक्टिकल प्रॉब्लम, वो उस पर तो आपको और फोकस करना पड़ेगा। सम एश्योर्ड 50 लाख रुपए, premium paid 5 lakh, number of premium 10, traditional policy issued on 1/5/23, maturity 60 lakh. Solution बताइए, पॉलिसी एग्जेम्प्ट है कि नहीं है टेन टेन डी में, पहले ये बताइए। 5 लाख रुपए की प्रीमियम है, 1/4/2023 के बाद की पॉलिसी भी है, एग्जेम्प्ट है। 5 लाख रुपए से ऊपर की प्रीमियम होती है तब मैच्योरिटी टैक्सेबल होती है, ठीक है। तो लिखेंगे since premium does not exceed rupee 5 lakh, therefore policy is exempt under section 10 10D, TDS not applicable. आ रहा है ना मजा सबको? कर लिया आपने? आइए next example. Sum assured 50 lakh, premium जो है इसका है 5.5 लाख, नंबर ऑफ प्रीमियम है 9, ट्रेडिशनल पॉलिसी है इशूड ऑन 1/5/22, 1/4/2023 के पहले की पॉलिसी है, मैच्योरिटी 60 लाख, 1/5/23 कर देते हैं। चलिए सॉल्व सॉल्यूशन।
एक चार तेईस के बाद की पॉलिसी है, प्रीमियम भी पाँच लाख से ज़्यादा है। एक चार तेईस के बाद की पॉलिसी, प्रीमियम पाँच लाख से ज़्यादा, policy is not exempt under section ten ten D, policy not exempt under section ten ten D. ठीक है, TDS कितना हो जाएगा? TDS हो जाएगा sixty maturity minus premium paid कितना है, five point five into nine, five point five into nine, इसका पाँच परसेंट कटेगा आप, टेन पॉइंट फाइव लाख। जितना पैसा ज़्यादा मिला, भाई साठ लाख मिला है, कितना प्रीमियम पे किए थे वो घटा दो और उसका पाँच परसेंट TDS काट के इंश्योरेंस कंपनी आपको देगी, बावन हजार पाँच सौ रुपये का TDS कटेगा। बताइए क्लियर है आपको? डन। आइए नेक्स्ट देखते हैं 194G, commission on sale of lottery. अगर आप लॉटरी बेचते हो तो जो लॉटरी का डिस्ट्रीब्यूटर होता है, ठीक है, वो आपके कमीशन पे क्या करेगा, TDS काटेगा। अगर आप लॉटरी एजेंट हो, लॉटरी बेचते हो तो आपको कमीशन मिलता है। अगर पंद्रह हजार रुपए से ऊपर का कमीशन आएगा साल का तो पाँच परसेंट का TDS है। गवर्नमेंट ने ना बहुत सारे अमाउंट को और रेट को सिंक्रोनाइज कर दिया है। पहले हर अमाउंट अलग-अलग था, हर रेट भी अलग-अलग था। देखिए Insurance Commission, लॉटरी का कमीशन दोनों एक हो गया कि नहीं? एक हो गया। पहले ऐसा नहीं था। एक्चुअली शायद आज अगर TDS के प्रोविजन बनाए गए होते, आज की तारीख में बनाए हुए थे, तो बहुत सारा सेक्शन एक ही में मर्ज होता, एक ही सेक्शन होता, क्योंकि सब लिख देते ये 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 इंश्योरेंस का इतने रुपए के ऊपर इतना TDS कटेगा। पंद्रह हजार रुपए के ऊपर लॉटरी पे TDS कटता है पांच परसेंट के रेट से। तो कमीशन आप भी अपने दिमाग में बैठा सकते हो कुछ कुछ चीजें। इंटरेस्ट पे हर जगह दस ही परसेंट है, कमीशन पे पांच ही परसेंट है, सिंपल है याद करना, ठीक है। पंद्रह हजार रुपए के ऊपर का कमीशन। फिर है payment of commission of brokerage. अब नॉर्मल बिजनेस में किसी को भी हम कमीशन देते हैं कि भाई मेरा माल बिकवा दो, राइट, तो और कोई भी कमीशन या ब्रोकरेज की पेमेंट है पंद्रह हजार रुपए के ऊपर TDS कटेगा पांच परसेंट। तो हर जगह कमीशन पे, ब्रोकरेज पे पंद्रह हजार रुपए के ऊपर पांच परसेंट का TDS होता है। Insurance Commission में बस एक बात और पड़ी थी कि अगर अदर देन, सॉरी, अगर इंडिविजुअल है और बाकी अदर देन कंपनी है तो पांच परसेंट, लेकिन कंपनी पे दस परसेंट है, कंपनी पे दस परसेंट है। चलिए आज की क्लास को यहीं पे समाप्त करते हैं। अगली क्लास में आते हैं फिर और कुछ पेमेंट पे TDS के रेट्स देखते हैं। अभी बहुत कुछ देखना बाकी है, बट will stop here.